बॉलकम टो मैट्स क्लास मैट्स में पिटा आज हम करेंगे shortest and longest ठीक है? कि shortest का मतलब क्या होता है? जो छोटा होता है और longest का मतलब क्या होता है? जो लंबा होता है देखो जैसे निचे carrots दे रखिये ना कौनसी छोटी और कौनसी बड़ी है? है ना जो छोटी है उस पर लिखा है shortest और जो लंबी है उस पर क्या लिखा है longest लिखा है ऐसे ही इसके नीचे दे रखें आपको हमने यह पर tick the longest object इसमें से जो उसा longest है उसको tick करना है अब देखो जो रतीनों में से कौन सा longest है दियान से देखो कौन सा है जो सबसे long है यह सबसे longest है तो इसके नीचे वाले box में आपने क्या कर देना है एक tick mark कर देना है ठीक है अगली पिच्छर पैंसिल्स तीन पैंसिल्स दे रखी है इनमें से कौन सी है longest देखो जरा इनकी length देखो किसकी ज्यादा लंबी length है फर्स्ट वाली छोटी है और बीच वाली सबसे लंबी है तो इसलिए बीच वाली पैंसिल के नीचे आप क्या कर दोगे एक टिक मा कर दोगे ठीक है ऐसे ही जो इसके नीचे वाली ये तीन कीज दे रखी है न कौन सी की है जो सबसे लंबी है longest की कौन सी है last one तो last one पर क्या हो जाएगा हम टिक मा कर देंगे ठीक है ये तो थे विटल longest देखने के इसके साथ अगला आपको दे रखा है biggest and smallest biggest मतलब बड़ा और smallest मतलब छोटा वो लंबा था यहाँ पर big का मतलब बड़ा का आएगा अब जरह देखो कौन सी smallest है तिनों leaf में से आपने क्या करना है जोन सी smallest है उस पे cross करना है इस पूरे page में उसको color करना है and उसको cross करना है ठीक है अब जरह देखो जरह धिहान से color leaf देखे आप leaf को के नीचे cross कर दो और उस leaf को color कर दो जो सबसे smallest है ठीक है सबसे last वाली है यहाप खुद करोगे आपका homework है ऐसे ही balls है इन balls में जो सबसे smallest है उस पे क्या करना है उसके नीचे cross करना है और उसको ko crew कर सकते हो कोई combustion नहीं है कि यही color करना है यह नहीं करना बस आपने smallest को color करना है बाक्यों को नहीं करना जस्ट एक जो सबसे small है ऐसे ही हट तीन हट है ना सबसे छोटी हट कौन सी है वही हट आपने देखनी है उसके नीचे box पे tick करना है और सिर्फ उसी हट को आपने color करना है ठीक है इसक आपको tomatoes, तीन tomatoes है न, तो तीनों में से सबसे smallest कौन सा tomato है, कौन सा लगर आपको, जो सबसे छोटा है, देखो, बीच बड़ा सबसे छोटा है, तो इसको टिक करकेस में colour fill कर देना, ठीक है बच्चो, तो अभी तो हमारा just अभी हम यही करेंगे, यहीं तक अभी shortest तक ही आप इसी की practice करना जैसे आप tomatoes हो गए vegetables आती है आपके घर में आती है न तो आप उसमें से देखना कौन सी आपकी longest है और कौन सी shortest है ठीके बच्चो आप इसी की practice करो फिर इसके बाद हम अपना आगे का chapter करेंगे तब तक बाइब बच्चो